ओम साईं राम, आपका मेरे channel secret recipe with LAXMI में स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चावल के आटे से बनने वाला टेस्टी Snacks। इस Snacks को कम समय में और कम सामान के साथ बनाया जा सकता है। अब इस recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। गैस पर एक कढ़ाई रख दी है, उसमें एक कप पानी और उसमें नमक स्वाद के अनुसार और उसी के साथ चिली फ्लेक्स डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करते हुए एक उबाल आने तक पकाएंगे। पानी में उबाल आने के बाद हम डालेंगे चावल का आटा। जिस कप से पानी लिया था उसी सेम कप से चावल का आटा लेंगे। बस इसे अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ गैस को धीमा रखेंगे। धीमी आंच पर पकाने से लम्स नहीं आएंगे और आटा अच्छे से पकेगा। आटा अच्छे से पक चुका है। अब गैस बंद कर देंगे। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। यहाँ मैंने चार बॉईल आलू लिए हैं। ये छोटे-छोटे हैं, आप एक बड़ा भी ले सकते हैं। उसको ग्रेटर की मदद से कद्दूकस कर लेंगे। हमने जो चावल का आटा रेडी करके रखा था वो इन आलूओं के साथ मिक्स करके लेंगे। आप चाहें तो इसमें अपने हिसाब से और भी कुछ ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ कम सामान में बनने वाला है टेस्टी नाश्ता बनाकर दिखाया है, इसके लिए मैंने इसमें ज़्यादा कुछ नहीं डाला। इस तरह हमारा डो बनके रेडी हो गया है। इस आटे को तीन पार्ट में डिवाइड करके लेंगे। एक पार्ट लें, उसका एक पार्ट लेंगे और हल्के हाथों से इसको फैलाते हुए जाएंगे, इसका रोल बना लेंगे और कटर से हम इसके बाइट्स कट करते हुए जाएंगे और बचे हुए आटे से सब बाइट्स बनाकर रख देंगे। आप देख सकते हैं घर के सामान से बना हुआ ये इजी टेस्टी नाश्ता है। मैंने यहाँ और कोई एक्स्ट्रा नहीं लिया, ये सब चीज़ें घर में अवेलेबल रहती हैं। चावल और आलू के बाइट्स बनके रेडी हैं, एक प्लेट में निकाल के रख देंगे। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद इन सारे बाइट्स को उसमें डालते हुए जाएंगे। ये बाइट्स एक एक करके डालेंगे, ज़्यादा ना डालें वरना ये चिपक सकते हैं। अगर आप चाहते हैं इसी तरह मैं आसान टेस्टी रेसिपीज़ आपको बनाकर दिखाती रहूं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह हम सारे बाइट्स को गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। ये हमारे बाइट्स बन के रेडी हैं। ये खाएंगे तो आप मैकडोनल्ड जाना भूल जाएंगे। इसे आप बच्चों की पार्टी या किटी पार्टी या शाम की चाय के साथ खाकर एंजॉय कर सकते हैं। आप ये recipe बनाइए और कमेंट्स करना ना भूलें।